हेलो एवरीवन, आज है फोर्थ फरवरी और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं IDFC First Bank के बारे में। देखिए फिफ्टी एट रुपीज़ का शेयर है और IDFC First Bank की अगर हम बात करने जाए तो नतीजे इनके काफ़ी अच्छे आए थे। इसके अलावा बीच में खबर भी आई थी कि भैया इनका भी अच्छा खासा एक्सपोजर है अदानी ग्रुप में, और हमने देखा कि अदानी ग्रुप की काफ़ी हद तक, काफ़ी क्या बहुत ज़्यादा पिटाई हुई थी। इसके अलावा बैंकिंग शेयर्स की भी पिटाई हो रही थी, लेकिन IDFC First Bank की कोई खासा पिटाई नहीं हुई है इन सारी चीज़ों में। वीडियो में हम डिस्कस करेंगे उन सब के बारे में और साथ में ये भी चर्चा करेंगे कि भैया हो क्या रहा है यहाँ पर, और दो तीन बड़ी अपडेट्स आई है जिसको लेकर हम यहाँ पर बातचीत जरूर करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो IDFC First Bank 58 rupees का शेयर है। पिछले एक महीने में अगर हम देखें तो पिछले एक महीने में यहाँ पर चार परसेंट की गिरावट है। ये टूट रहा था, अगर आप देखो 55 तक गया, बाद में तेजी पकड़ ली इसने, अच्छी खासी रफ्तार कह सकते हो इसको। और इवन पिछले एक साल की हम बात करें तो पिछले एक साल में यहाँ पर 21 से 22 परसेंट का ग्रोथ है और इस बीच 29 रुपीस का शेयर हो गया था और बाद में बहुत शानदार तेजी आई। उसमें कई सारे जो मेन रीजन रहा वो इनके क्वार्टरली रिजल्ट्स रहे, काफ़ी अच्छे नतीजे आए जिसकी वजह से शेयर आपको अच्छे खासे मूव्स दिखाता हुआ नजर आया, डबल हो गया। और अगर आप चैनल को रेगुलर फॉलो करते हो तो ये वो लेवल से जहाँ पर मैंने कई सारे वीडियोस बनाए थे और मैंने कहा था कि पैंतीस रुपये के नीचे जब तक मिल रहा है जितने चाहे उतने खरीद सकते हो लॉन्ग टर्म के लिए। डेफिनेटली इनके जो फंडामेंटल्स है वो काफ़ी बेहतर हो रहे हैं और लॉन्ग टर्म में आप ग्रोथ एक्सपेक्ट कर सकते हो। ये मैंने तब भी कहा था और काफ़ी अच्छी तेज़ी हमने बाद में देखी भी सही यहाँ पर। और अब बात करना बनता भी है कि क्या ये जो तेज़ी है वो बरकरार रहेगी भी कि नहीं और अदानी का कोई इम्पैक्ट पड़ेगा कि नहीं इनके ऊपर। तो एक बड़ी अपडेट कम बैंक ने खुद ही करी है कि जो अदानी का जो एक्सपोजर है उसमें वो कंफर्टेबल है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। यहाँ पर अगर आप देखो तो IDFC First Bank on second February said it has it is comfortable with exposure to Adani companies. यहाँ पर अगर आप देखो तो IDFC First Bank issued the clarification regarding speculations and stated that the funded outstanding from group is only 0.06% of the funded assets as of December 2022 and the bank has working capital outstanding of only 0.51% of the fund, uh, funded assets as a December 31st December 2022. यहाँ पर अगर आप देखो which is majority of the thirty eight zero point thirty eight percent is secured letter of credit which will mature in next two to five months. The balance of zero point thirteen percent have maturity on one to two year. तो यहाँ पर यही है कि उनका जो भी है वो यहाँ पर दो से पाँच महीने में मैच्योर्ड है, उसके अलावा बाकी का जो है वो वन टू टू महीने में मैच्योर्ड यहाँ पर हो रहा है। एक और बड़ी चीज़ यहाँ पर ये भी उन्होंने कही कि IDFC Bank also mention the bank does not have exposure to any offshore entities in Adani group और against the share of Adani group companies.
उनका कोई एक्सपोजर अदानी ग्रुप के शेयर के अगेंस्ट में नहीं है, ये भी उन्होंने कहा है, जो कि बहुत बड़ी बात है। इतना ही नहीं, बैंक कंटिन्यू टू रिड्यूस, अगर आप जो रिस्क है वो भी अगर आप देखो तो लगातार यहाँ पर कम होते जा रहे हैं। और डेफिनेटली अदानी में काफ़ी बड़ी गिरावट हमें देखने को मिली ज़रूर है, लेकिन उसका IDFC First Bank पर कोई इतनी बड़ी गिरावट वाला मुझे नहीं लगता कि माहौल देखने को मिलेगा। और IDFC First Bank मेरे हिसाब से अदानी के इस गिरावट में चाहे कितने भी हो जाए पार्टिसिपेट करता नजर नहीं आएगा। IDFC First Bank अगर आप देखो तो एक बड़ी बात यहाँ पर निकल कर आई है कि बोर्ड जो है IDFC First Bank का उसने, उसने अप्रूवल दे दिया है, जो अलॉटमेंट है 37.75 करोड़ शेयर्स का, किसको, आईडीएफसी फाइनेंशियल को, मतलब और ज़्यादा पैसा इन्फ्यूज यहाँ पर करने वाले हैं ये, और बहुत बड़ा पैसा ये देने वाले हैं। यहाँ पर अगर देखो तो जिसका मतलब है कि आईडीएफसी जो है to hike stake in IDFC First Bank to 40% तक की अपनी स्टेक बढ़ाने वाले हैं। यहाँ पर यहाँ पर यह है कि IDFC said on Wednesday that it is investing rupees 2200 crore in IDFC First Bank to increase its stake. पहले जो स्टेक था वो 36.38% का था, अभी वो बढ़ा के 40% कर रहे हैं, जो कि बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी बात है। इसका मतलब यह है कि भैया भरोसा दिखाता है कि कंपनी अच्छा कर रही है। यहां पर अगर आप देखिए further the IDFC board has declared a special interim dividend of rupees eleven rupees per share due to which the government of India, the largest shareholder in IDFC, would receive payout of 287 crore. Again, IDFC अलग है, IDFC First Bank अलग है, ठीक है। तो ये जो 11 रुपए है वो आईडीएफसी में है, लेकिन ये प्रमोटर है और 40% की होल्डिंग अब ये बढ़ाने वाले, 2200 करोड़ रुपए यहाँ पर इन्फ्यूज होने वाले हैं, जो कि बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी बात है। और ये काफ़ी पॉजिटिव चीज़ें हैं यहाँ पर जो हो रही है। IDFC First Bank देखा जाए तो लार्ज कैप शेयर है, 36,000 करोड़ से भी ज़्यादा का इसका मार्केट कैप है। वॉल्यूम्स अगर आप देखो तो 3 करोड़ से भी ज़्यादा के, बहुत बड़ी क्वांटिटी में शेयर यहाँ पर खरीदारी बिकवाली हो रही है। इतना ही नहीं, अगर दिसंबर क्वार्टर में देखो तो चार सौ, सॉरी, छह सौ करोड़ से भी ज़्यादा का इन्होंने मुनाफा कमाया, जो कि हाईएस्ट है अब तक का। प्रॉफ, इनका जो इंटरेस्ट अर्निंग भी है वो 5,900 करोड़ रहा, जो कि इंक्रीज हो रहा है, quarter on quarter, year on year increase देखने को मिल रहा है। और यहाँ पर प्रमोटर अपनी होल्डिंग को बढ़ा रहे हैं, ये बहुत अच्छी बात है। अगर हम यहाँ पर नजर करें कंपनी के ऊपर तो according to money control user सिर्फ 14% लोग ही है जो बेचने की बात करें, वरना 86% लोग कह रहे हैं खरीदारी करो। कंपनी में अगर आप देखोगे तो इनके रेवेन्यू लगातार बढ़ रहे हैं, अभी और बढ़ेंगे क्योंकि ऑलरेडी कंपनी 5 से 6 हज़ार करोड़ का रेवेन्यू क्वार्टरली कर रहे हैं, तो डेफिनेटली 20,000 करोड़ के आसपास के रेवेन्यू की आप एक्सपेक्टेशन तो कर ही सकते हैं यहाँ पर 2023 में, जो कि अब तक का सबसे हाईएस्ट होगा। प्रॉफिट भी जो पहले, पहले लॉस था 2020 में 2,800 करोड़ का, फिर 485 करोड़ का प्रॉफिट हुआ, फिर 132 करोड़ का हुआ। अभी यह है कि पहले क्वार्टर में चार सौ पचहत्तर करोड़, चार सौ पचहत्तर करोड़ का मुनाफा हुआ, दूसरे में 555 करोड़, तीसरे में 605 करोड़, मतलब लगातार प्रॉफिट बढ़ रहे हैं और बहुत तेजी से प्रॉफिट बढ़ रहे हैं। और डेफिनेटली ये बहुत ही पॉजिटिव साइन है IDFC First Bank के लिए।
हालांकि इनका according to money control user 42% लोग कह रहे हैं खरीदारी को, और पी रेशियो हालांकि 200 का नहीं है, थोड़ा सा यहाँ पर गड़बड़ है। यहाँ पर अगर हम शेयर होल्डिंग को लेकर देखें तो गेम यहाँ पर होने वाला है, जो होल्डिंग पहले प्रमोटर की 36.38% की है, अभी वो बढ़ के 40% हो जाएगी जब आप नेक्स्ट क्वार्टर में देखोगे तो। 4.01% म्यूचुअल फंड के पास है, 5.62% अदर डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन के पास है, 19.76% एफआईएस के पास है, रिटेल और अदर्स के मिलाकर 34.23% की होल्डिंग है, जिनमें से रिटेल इन्वेस्टर्स 13.91% की होल्डिंग ओन कर रहे हैं। देखो IDFC First Bank धीरे धीरे फंडामेंटल्स काफी बेहतर हो रहे हैं और अदानी में जो इनका एक्सपोजर है वो उतना ज़्यादा नहीं है। और दूसरी बात यह है कि इनकी मैच्योरिटी डेट जो है वो भी जल्दी आने वाली है, तो मेरे हिसाब से कोई उतना बड़ा रिस्क यहाँ पर इन्वॉल्व अभी के लिए नजर नहीं आ रहा है। लेकिन सबसे बड़ी बात यहाँ पर यह है कि IDFC First Bank जो प्रमोटर है वो अपनी होल्डिंग को 40% तक लेकर जाएंगे। 2200 करोड़ का कैपिटल इन्फ्यूजन ये यहाँ पर करने वाले, जो कि बैंक के लिए बहुत अच्छा साइन है। और कहीं ना कहीं जिस तरीके से बैंक ने परफॉर्म किया है पिछले कुछ क्वार्टर्स में, वो देखते ही बनता है, काफ़ी पॉजिटिव परफॉर्मेंस देखने को मिला है, रेवेन्यू बढ़ रहे हैं, प्रॉफिट बढ़ रहे हैं और अभी आने वाले दिनों में और भी बढ़ते हुए नजर आ सकते हैं। तो IDFC First Bank इतना ही कहूंगा कि खरीदारी करी है तो भैया बने रहो, यहाँ पर बेचने की जरूरत नहीं है। जहां तक बात है फ्रेश बाइंग की, थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी आप ऐड करके चल सकते हो, लेकिन अगेन मैं कहूँगा कि मार्केट जो है वो अभी भी एक दो महीने तक अनस्टेबल रहेगा, थोड़ी बहुत गिरावट भी देखने को मिलेगी, तेजी भी देखने को मिलेगी, तो थोड़ी सी क्वांटिटी ऐड करिए और हर 5 रुपए की गिरावट में अगर आप चाहो तो लॉन्ग टर्म के लिए ऐड करके चल सकते हो, यहाँ पर अच्छा फ्यूचर नजर आता है अभी के लिए। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा, पसंद आया हो तो लाइक कर, शेयर कर, चैनल अगर आप पहली बार हैं तो प्लीज सब्सक्राइब करें। और IDFC First Bank के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.